Channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
तो दोस्तों कैसे हैं आप सभी? I know आपने मुझे बहुत मिस किया होगा और सोच रहे होंगे कि तीन दिन हो गए सागर भाई ने वीडियो क्यों नहीं डाली, सागर भाई किधर गए? सागर भाई सागर भाई अंडरग्राउंड गए थे दिल्ली की लोकल मार्केट्स में कुछ खास खरीदने के लिए आप लोगों के लिए। जी हाँ, मैं नेहरू प्लेस, गफ्फार मार्केट और ऐसी बहुत सारी अंडरग्राउंड मार्केट्स दिल्ली में मैं घूम रहा था, मास्क लगा के, चेहरा छुपा के, ताकि मुझे कोई पहचान ना पाए। और वहाँ से मैं ऐसी सस्ती चीज़ें खरीद रहा था ताकि मैं आपको बता सकूँ कि लोकल मार्केट से आप सस्ती चीज़ें खरीद कर कैसे कैसे क्या क्या हासिल कर सकते हैं। ध्यान दें कि यहाँ पर मैंने व्लॉग नहीं किया क्योंकि इन जगहों पर ज़्यादातर व्लॉग करना अलाउड नहीं होता और अगर आप वहाँ पर व्लॉग करेंगे तो लोग मार्केट में अलर्ट हो जाते हैं। तो मैंने वहाँ से ये एक तेईस हज़ार रुपये का लैपटॉप खरीदा है जो कि पूरा पैक्ड है। एक ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपये का लैपटॉप खरीदा है जो कि पूरा पैक्ड है। मतलब मैंने अभी आपको मॉडल नंबर नहीं दिखाऊंगा। अगर आप चाहते हैं सागर टेक शो में इसके बारे में बात करूं कि मैंने कैसे तेईस हज़ार रुपये में एक ऐसा लैपटॉप खरीदा और ग्यारह हज़ार रुपये में एक ऐसा लैपटॉप खरीदा जिससे आप गेमिंग कर सकते हैं। जी हाँ, ये एपिसोड्स आगे आएंगे अगर आप मुझे बताएंगे तो। तो आज इस वीडियो में हम क्या बात करने वाले हैं? आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं आईफोन के बारे में। अगर आप आईफोन इस्तेमाल करते हैं तो शायद ये वीडियो आपको इतनी पसंद नहीं आएगी। अगर आप एंड्रॉयड इस्तेमाल करते हैं, अभी आपके हाथ में एक एंड्रॉयड फोन है, तो शायद ये वीडियो देखकर आपका खून डबल ट्रिपल चार गुना हो जाएगा। मैं बात करने वाला हूं आईफोन की कुछ लेटेस्ट प्रॉब्लम और पुरानी प्रॉब्लम्स के बारे में, और मुझे क्यों लगता है कि एंड्रॉयड फोन्स बेटर हैं आईफोन से। अब मैं आपको बता दूं कि यार मैं आईफोन से नफरत नहीं करता, मेरे पास आईफोन और एंड्रॉयड दोनों ही हैं, मैं दोनों ही इस्तेमाल करता हूं और दोनों के ही फ़ोन के अलग-अलग फ़ायदे और नुकसान होते हैं। यहाँ पर मेरा कोई लड़ाई करवाने का या किसी भी फ़ोन को गलत बोलने का नहीं है यहाँ पर, क्योंकि मैं दोनों ही इस्तेमाल करता हूँ, राइट। तो मैं बात करने वाला हूँ एक नई प्रॉब्लम के बारे में। आईफोन 12 और 11 के कुछ ऐसे यूजर्स हैं, आईफोन 12 के ही बेसिकली जी, जो ये रिपोर्ट कर रहे हैं कि उनके आईफोन का जो कलर है वो फेड हो रहा है। जी हाँ, आपको अब आपको लग रहा होगा कि सागर भाई ये कोई बड़ी बात नहीं है, फ़ोन के जो कलर होते हैं तो फेड हो जाते हैं, स्क्रैच लग जाते हैं। मैं बताऊं ऐसा नहीं है, ये भाई आईफोन है, यहाँ के इंच इंच नैनोमीटर सेंटीमीटर का भी एक डिज़ाइन का हिसाब होता है, कलर क्वालिटी क्या इस्तेमाल की गई है उसकी बॉडी पर, उससे बहुत फ़र्क पड़ता है। यहाँ पर बहुत सारे लोगों को जो पावर बटन के साइड वाली जो जगह है, जो कि, अ, केस से थोड़ा अलग दिखती है, उसका कलर फेड होता चला जा रहा है। अब आप सोचिए, आप डेढ़ लाख रुपए का फ़ोन खरीदते हो और दो या तीन महीने के बाद उसका कलर फेड होने लगता है। ये बहुत बड़ा इशू है। तो उससे एप्पल ने इस चीज़ पर कहा है कि ये मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट नहीं है, ये कॉस्मेटिक ऐसे वो हो रहा है, कोई रिएक्शन की वजह से या आप ज़्यादा घिस रहे हो उसको या उस वजह से हो रहा है। तो दोनों ही केस में ऐसा नहीं होना चाहिए और इस पर एप्पल को थोड़ा सा you know विचार करना चाहिए। अगली चीज़ मैं बात करने वाला हूँ आईफोन 12 या आईफोन की बेसिकली 5G speed के बारे में। क्या आपको पता है कि अभी जो एप्पल आईफोन 12 है, जो कि एक 5G device है, एंड्रॉयड के <laughs> कम से कम 25 ऐसे डिवाइस हैं 5G वाले जिनकी 5G speed Apple iPhone के 12 के 5G speed से ज़्यादा है। और ध्यान देने वाली बात यह है कि 60% जो एंड्रॉयड है इनमें से, इन 25 में से, वो सैमसंग के हैं। ऐसा क्यों हो रहा है?
अब आप बोलेंगे 5G speed तो भाई नेटवर्क ऑपरेटर पे डिपेंड करती है ना। हाँ वो तो करती ही है, लेकिन वो उस पर भी डिपेंड करती है कि उस फ़ोन में कौन सा आरएफ चिप, रेडियो फ्रिक्वेंसी या मॉडम चिप या कौन सी वो टेक्नोलॉजी इस्तेमाल हो रही है जिससे आप फाइव फाइव जी एक्सेस कर पा रहे हैं। अब एप्पल आईफोन ने 5G अपने फ़ोन्स में बहुत बाद में इंट्रोड्यूस करा, उससे पहले एंड्रॉयड करा चुका था। तो उनकी जो रिसर्च है, जो उनकी सारी चीज़ें हैं, वो एप्पल से थोड़ी आगे चल रही हैं। इसीलिए अभी जो सैमसंग गैलेक्सी एस ट्वेंटी समथिंग कुछ एक स्मार्टफोन है जो कि 5G smartphone है, उसकी 5G speed Apple iPhone 12 की 5G speed से ज़्यादा है अगर आप कंपेयर करें सेम ऑपरेटर से। ज़्यादा फर्क नहीं है, लेकिन थोड़ा सा फर्क है। ये इसीलिए है, मैंने आपको बता दिया क्यों ऐसा फर्क है। और ये आईफोन के लोगों के लिए थोड़ी सी खराब बात है कि भाई आप अगर आईफोन खरीद रहे हो और आपकी जो 5G speed है वो उस काबिल नहीं है कि आपसे भी एंड्रॉयड, मतलब एंड्रॉयड को लो उसमें समझते हैं, बल्कि एंड्रॉयड कोई लो ग्रेड ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है। आपको मालूम है कि सैमसंग के ऐसे बहुत सारे फ़ोन हैं जो जो एप्पल से वाले जो आईफोन से उससे भी महंगे आते हैं, फ्लिप वाले भी हैं बहुत सारे और फुल स्क्रीन वाले अच्छे बड़े बड़े फ़ोन हैं जो कि बहुत महंगे आते हैं। तो ये अवधारणाएं बहुत गलत है। भारत में ये सोचा जाता है कि अगर किसी के पास आईफोन है तो वो बहुत ज़्यादा अमीर है। मैं बताऊँ, अमेरिका में ऐसा कुछ भी नहीं है। अमेरिका में एक आईफोन को ओन करना लग्जरी नहीं माना जाता और ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। वहां पर आईफोन खरीदने का जो हुआ है थोड़ा सा अलग होता है। वहां पर क्या होता है कि आप किसी भी network provider, you know, AT&T या वर्जिन या बहुत सारी जो मोबाइल कंपनियां हैं उसके साथ ही बंडल्ड फ़ोन मिलता है आपको। मतलब उनका कोई डेटा प्लान ले लो, कोई सब्सक्रिप्शन ले लो जो कि हर महीने आपको बिल देना पड़ेगा और वो आपको फ़ोन फ्री दे देंगे आईफोन। तो उनका जो आईफोन का मुनाफा होता है वो उस प्लान में इंक्लूडेड होता है। उसके बाद क्या होता है, कुछ साल आपको उन्हीं ऑपरेटर को इस्तेमाल करना होगा जिनका आपने फ़ोन लिया जिनसे, फिर उसके बाद कुछ दिन बाद वो फ्री हो जाता है फ़ोन आपका। तो वो बंडल्ड ऑफर होता है। वो ऐसे कैश आईफोन नहीं खरीदते हैं, वो किश्तों में खरीदते हैं और वो किश्तें उनके मोबाइल प्लान के साथ ही इंक्लूडेड होती है। सो अमेरिका में और बहुत सारी कंट्रीज में आईफोन खरीदना कोई लग्जरी की निशानी नहीं है। लेकिन भारत में आप उसको कैश नगद देके डायरेक्ट उठाते हैं और उसका प्राइस टैक्सेस वगैरह लग के थोड़ा सा ज़्यादा हो जाता है, इसीलिए इसको यहाँ पर थोड़ा सा लग्जरी माना जाता है। बल्कि अमेरिका में ये बहुत ही नॉर्मल और कॉमन सी चीज़ है एक आईफोन खरीदना। तो यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ कि जी हाँ, एंड्रॉयड कोई लोअर ग्रेड ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, बहुत अच्छा ऑपरेटिंग सिस्टम है, एप्लीकेशन की कोई कमी नहीं है यहाँ पर। दोनों ही ऑपरेटिंग सिस्टम में और फोनों में, आईफोन और एंड्रॉयड में कुछ कमियां और कुछ फायदे हैं। आईफोन में जैसे कुछ कमी मैं बात करना चाहूंगा कि भाई हेडफोन जैक आपको नहीं मिलता, हेडफोन जैक नहीं मिलता। आप मतलब <laughs> 3.5 mm का जो हेडफोन जैक है वो आप लगा नहीं सकते उसमें, ये तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम है भाई। मेमोरी कार्ड नहीं लगता, अगर आपको कुछ एक्सटेंड करना है मेमोरी कार्ड, मतलब मेमोरी कार्ड नहीं है उसमें, आईफोनों में नहीं मिलता मेमोरी कार्ड। और आजकल तो आप मानेंगे नहीं, वैसे आप मान भी सकते हैं कि आईफोन के साथ चार्जर नहीं आता, हेडफोन भी नहीं आता, मतलब चार्जर तक नहीं देते, वो आपको अलग से खरीदना पड़ेगा। कितनी प्रॉब्लम वाली बात है। अब नॉर्मल कोई इंसान, और पता है इसका जो एयरपॉड और वो कौन से पॉड होते हैं, 200 कुछ डॉलर के आते हैं वो। अबे 200 कुछ डॉलर का तो एंड्रॉइड फोन आ जाएगा, तुम वो गिटक दे रहे हो। <laughs> तो ये बड़ी परेशानी वाली बात है।
आईफोन वालों को थोड़ी सी ये तकलीफ होती है, थोड़े से पैसे तो ज़्यादा देने पड़ते हैं, बट आईफोन तो आईफोन ही है और उसको दिखाकर और मिरर सेल्फीज लेकर जो सेटिस्फैक्शन मिलता है लोगों को, वो शायद और कहीं आपको नहीं मिल सकता। ये तो सही बात है। और बहुत सारे कुछ ऐसे फीचर भी है। सिक्योरिटी के मामले में आईफोन बहुत अच्छा होता है, लाइक बैंकिंग वैंकिंग के लिए, वायरसेस वगैरह से बचने के लिए, और फालतू के मैलवेयर अगर आपको नहीं चाहिए तो आप आईफोन इस्तेमाल कर सकते हैं, कंसिडर कर सकते हैं। लेकिन जो कुछ प्रॉब्लम है जो आईफोन में देखने को मिली है, और एक और बहुत बड़ी प्रॉब्लम है बैटरी की। बैटरी बहुत छोटी देखने को मिलती है आईफोन में। आईफोन के लोगों को पहले ये कहा जाता था कि भाई आप पावर बैंक लेके घूमो क्योंकि आपकी बैटरी जल्दी खत्म हो जाती है। नॉर्मल यूज़र को पता नहीं चलता, लेकिन कोई बहुत हार्ड कोर यूज़र है कुछ तो उसको पता चलता है आईफोन की बैटरी का। आजकल आईफोन की बैटरी काफ़ी इंप्रूव हो गई है, अब वो बात नहीं है कि भाई आपका तुरंत खत्म हो जाता है, लेकिन फिर भी एंड्रॉयड के मुकाबले थोड़ा सा अभी नहीं है। तो मैंने बात की यहाँ पर एंड्रॉयड और आईफोन की, और आईफोन के कुछ लेटेस्ट प्रॉब्लम्स के बारे में, 5G स्पीड के बारे में जो भी चीज़ चल रही है उसके बारे में बात की मैंने, और जो कलर फेडिंग जो चीज़ देखने को मिल रही है आईफोन के 12 में, वो भी बात की मैंने। अब देखते हैं इसके आगे क्या अपडेट देखने को मिलता है, जो भी मिलेगा मैं आपको बता दूंगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने दोस्त के साथ शेयर करें। साइबर सिक्योरिटी और इथिकल हैकिंग में इंटरेस्ट है, अगर आप एक इथिकल हैकर बनना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन चेक करें। टू नाइनटी नाइन रुपीज़ के तीन इथिकल हैकिंग कोर्सेज हैं जो कि आसान भाषा में आपको इथिकल हैकिंग सिखा देंगे। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और हैकिंग सीखनी है तो डिस्क्रिप्शन चेक करें। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and good bye.